वेल्कम टो आवर चैनल ग्रिविटी कोचिंग सेंटर क्लास नाइन चेप्टर टू पॉलिनोमियल एक्सेसाइज 2.5 फैक्टराइज तो इस कोशेंज को मैं फैक्टराइज करना है तो थ्रो दी आडेंटिटी के थ्रो से करना है तो इसमें यह अडेंटिटी यूज होंगे तो इसके स्टार्टिंग के थ्री टम को हमें क्या करना है क्यूब के फर्म में करना है तो यह 27 किसके क्यूब होते हैं यह 3 क्यों होगा 3 x whole cube plus y की क्यूब plus z की क्यूब minus इसके को टिंग चैन करेंगे पले 3 और एक के प्लेस में मारा क्या है 3 multiply 3 x multiply y multiply z तब इस पूरे पाट को इस फर्मला क्या को टिंग यह अवलो पाट ली इसमें लिख देंगे चैन करेंगे ए बी सी के जगह रिप्लेस कर दो इनको तो equal to क्या हो जाएगा ABC means 3 x plus y plus z plus z और bracket a square means 3 x whole square plus b square means y whole square c square means z whole square उसके बाद क्या है minus a b तो a हमारा क्या है 3 x dot y और दूसरा b c y dot z और तिसरा z z dot 3 x dot 3 x close equal to 3 x plus y plus z or use a 9 x square plus y square plus z square z square minus 3 x y minus y z minus 3 z x answer verify that तो इसे में प्रूब करना है तो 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 वी नू दाट x x q plus y q plus z q minus 3 x y equal to this तो अब हम इसमें क्या गरेंगे आगे x equal to 1 upon 2 or x plus y plus z and 2 x square plus y square plus z square plus minus x y minus y z minus z x equal to इस 2 को क्या करना है अल के साथ multiply कर देना तो 1 upon 2 equal to sorry 1 upon 2 x x plus y plus z multiply करने सी होजाएगर 2 x square 2 y square 2 2 z square 2 z square 2 y z minus 2 z x minus 2 z bracket close of the equal to y y x y y plus z स्कुर्ड और क्या गरना कि टो एक्स स्कुर में हम एक y square यहाँ पे लिख देते हैं 1 y square यह हो गया पहला pot plus अब फिर यह 2 y square में 1 y square यहाँ पे लिख दिया हैं दूसरा y square हम यहाँ पे लिखते हैं y square minus 2 y z plus z square इसको ब्रकट पर रखेंगे plus 2 z square का 1 z square यहाँ पे लिख दिया है और दूसरा हम इदर लिखते है z square और यह लगा term last लगा term को 2 z x और x square हमने और अरदी पहले एक लिख रखा है दूसरा इदर लिख देते हैं ब्रकट अब फर्स्ट वारे पार्ट में क्या है 1 upon 2 x plus y plus z और यह identity हो जाएगा तो यह हो जाएगा x minus y whole square plus y minus z whole square plus z minus x whole square look at close probed question number 13 if x plus y plus z equal to 0 so that x q plus y q plus z q equal to 3 x y z तो इस question को solve करने के लिए इसमें भी हम क्या करेंगे we know that x q plus y q plus z q minus 3 x y z equal to this यहाँ पे x plus y plus z के जो value given दियावा 0 है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे जीरो बोट कर देंगे यह हो गया 0 और ब्रकट में हो गया यह एक्स स्क्वाइड plus y स्क्वाइड plus z स्क्वाइड minus x y minus y z minus z x प्रकट क्लोज अब क्या करना है कि इधर भी लिख देता हम यह x की क्यूब plus y की क्यूब plus z की क्यूब minus 3xyz x y z अब क्या हो जाएगा यह x की क्यूब plus y की क्यूब plus z की क्यूब minus 3xyz equal to 0 से मुल्टिप्ले करने से क्या आएगा 0 अब इस 3xyz को मा राइट साइड में बेज देंगे तो प्रूब्ट हो जाएगा so therefore x की क्यूब plus y की क्यूब plus z क्यूब equal to 3xyz physics y y y y y y प्रूप्ट